फ्रेंड, आज हम पहाड़ी नींबू की चटनी बनाएँगे। आपने बहुत ही तरीके की चटनी खाई होगी, लेकिन ये पहाड़ी नींबू की चटनी नहीं खाई होगी। इसे लोग गलगल भी कहते हैं। मैं पहाड़ी नींबू की चटनी बनाने जा रही थी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो मैंने एक बड़ा सा पहाड़ी नींबू यानी गलगल ले लिया है, इसको मैंने दो टुकड़ों में काट लिया है। अब इसके हम छोटे छोटे पीस काट लेंगे ताकि इसके छिलके निकालने में मुझे आसानी रहे। और इसके छिलके मोटे होते हैं तो इसलिए अच्छे नहीं लगेंगे चटनी में और थोड़ा सा कसैलापन आएगा, तो इसलिए हम इसके छिलके को निकाल देंगे और इसके बीज को भी निकाल देंगे। तो मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है और इसके छिलके बहुत आसानी से निकल जाते हैं। तो ये एक पीस के मैंने ये देखिए छिलके निकाल दिए हैं और इसके हम सब बीज भी निकाल देंगे। इसके बीज थोड़ा बड़े रहते हैं तो आसानी से निकल भी जाते हैं। तो इसी तरह हम सारे नींबू के छोटे छोटे पीस काट के अलग कर लेंगे। तो ये मैंने नींबू के छोटे छोटे पीस काट के अलग कर लिया है। इसके छिलके मैंने अलग कर दिए हैं और इसके सारे बीज को भी निकाल दे रहे हैं। एक दो बीज जो बीच में रह गए हैं उसको हम निकाल दे रहे हैं। नींबू के बीज नुकसान भी करते हैं और अगर चटनी में रह जाएगी तो चटनी का स्वाद भी चेंज हो जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए हम सारे बीज को निकाल दे रहे हैं। अब इन नींबुओं को हम मिक्सी के जार में डाल के पीस लेंगे। तो मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है, इसमें सारे नींबू के पीस को डाल के पीस लेंगे। तो बहुत महीन नहीं पीसना है, हल्का दरदरा पीसना है, तभी हमारी चटनी अच्छी लगेगी। तो मैंने नींबू को डाल दिया है मिक्सी के जार में और हम इसको पीस ले रहे हैं। तो ये देखिए नींबू को मैंने पीस लिया है। अब इसको हम एक कढ़ाई में डालेंगे। तो पहले इसको हम नाप लेंगे कितना ये नींबू का रस है, उसी हिसाब से इसमें हम चीनी डालेंगे ताकि परफेक्ट रहे, चीनी ज़्यादा कम ना हो। तो इसको हम एक बाउल में निकाल ले रहे हैं। तो ये एक बाउल है नींबू का पल्प। तो इसका दुगना हम इसमें चीनी डालेंगे। तो थोड़ा सा और रह गया है मिक्सी के जार में, तो उसी हिसाब से हम थोड़ी सी चीनी दो चम्मच और डाल देंगे। फ्रेंड, तो एक बाउल पूरा नींबू का रस है, इसको हम एक पहले कढ़ाई में डाल देंगे। अब हम नींबू के रस को कढ़ाई में डाल दिए और इसी बाउल से नाप के हम दो बाउल चीनी डाल देंगे ताकि हमारी चटनी एकदम परफेक्ट बने और खट्टी मीठी चटनी रहे। तो दोनों को हम अच्छे से पहले मिक्स करके फिर हम गैस ऑन करके कढ़ाई को गैस पे रख के पकाएंगे चटनी, नहीं तो ये चीनी चिपकने लगती कढ़ाई में, तो इसलिए मैंने पहले अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब गैस पे रखने जा रहे हैं तो मैंने गैस ऑन कर लिया है। अब कढ़ाई को गैस के ऊपर रख दिया है और लगातार चलाते हुए कुछ इसमें मसाले डालेंगे। चटनी का कलर अच्छे से लाल कलर का रहे इसलिए मैंने काश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है। ये तीखी न ज़्यादा नहीं होती है, इससे इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। और इसमें मैंने एक चम्मच काला नमक डाल दिया है, इससे इसका चटनी का स्वाद बढ़ जाएगा। और इसमें हम सादा नमक भी डाल दे रहे हैं, तो मैंने एक छोटा चम्मच सादा नमक डाल दिया है। नमक अपने स्वाद अनुसार आप डालिए। और चीनी मैंने पहले ही डाल दिया है और थोड़ा सा मैंने एक चम्मच भुना पिसा जीरा डाल दिया है।
इन सबको अच्छे से चटनी में मिक्स कर लेंगे और लगातार चलाते रहेंगे। और इतना पकाना है, बस एक तार की चाशनी बन जाए, उसके बाद हमें गैस बंद कर देना है। चटनी को थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए मैंने एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप थोड़ा और ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने एक चम्मच डाला है और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए खूब अच्छे से हमारी चटनी उबलने लगी है, मैंने गैस बंद कर दिया है। बस इतना ही मुझे पकाना है, एक तार की चाशनी बन गई है। अब चटनी को हम एक कटोरे में पलट लेंगे। अभी ये पतली लग रही है, जैसे जैसे ठंडी होगी गाढ़ी हो जाएगी। तो मैंने एक कटोरे में रख लिया है और ये देखिए ठंडी हो गई है और कितनी गाढ़ी हो गई है, एकदम देखने में जैसे इमली की चटनी लग रही है फ्रेंड। और ये चटनी देखने में जितनी अच्छी लग रही है, खाने में उतनी ही टेस्टी है, सिर्फ तीन चार मसालों में बन जाती है। जैसे ही ठंडी होगी उसका कलर और डार्क हो जाएगा। तो ये एकदम ठंडी हो गई है, इसको हम एक छोटे से जार में रखेंगे। मैंने एक जार ले लिया है, इसको अच्छे से धुल के और सुखा लिया है, इसमें बिल्कुल पानी नहीं है। और ये चटनी को आप महीनों रख के खा सकते हैं। और फ्रेंड बहुत ही टेस्टी चटनी बनती है। एक बार आप लोग ये बड़े वाले नींबू यानी पहाड़ी नींबू या गलगल के चटनी ज़रूर बनाइए। फ्रेंड मुझे यकीन है कि घर में सभी को बहुत पसंद आएगी। जिसको खट्टी मीठी चटनी पसंद है उसको तो बहुत ही अच्छी लगेगी। तो फ्रेंड आपको हमारा ये चटनी बनाने का तरीका कैसा लगा? अगर पसंद आया तो मेरे इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पहले बार जुड़े हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड मेरा वीडियो देखने के लिए thank you.